Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं बहुत दिन बाद अपना व्लॉग अपलोड कर रही हूँ क्योंकि मुझे वॉइस ओवर करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा था, क्योंकि मेरी छोटी बेटी की ऑनलाइन क्लासेस हो रही थी तो पूरा दिन उसी में चला जाता था और फिर मेरे बाकी काम भी बहुत लेट हो पा रहे थे। तो अब से मैं होपफुली जैसे वीडियो अपलोड करती थी रेगुलरली करूँगी, तो प्लीज़ बने रहिएगा मेरे साथ और सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। तो ये मैंने बिग बास्केट से बहुत सारा सामान मंगाया हुआ था, तो मैं सोचा आपके साथ शेयर कर लूँ। ये देखिए होल व्हीट नूडल्स हैं, ये एक के जी है, मैंने पहली बार ही मंगाई हैं, लेकिन मुझे सही लगी कि ये होल व्हीट मिल गई हैं। और ये देखिए ये वाली होल व्हीट नूडल्स मैं पहले भी मंगा चुकी हूँ, ये अक्सर मैं बनाती रहती हूँ, तो मैं होल व्हीट वाली प्रेफर करती हूँ कि बच्चे खाते हैं। तो ये मास्टर चाव वाला ब्रांड तो मेरा ट्राइड एंड टेस्टेड है और ये रामेन वाला मैं जब ट्राई करूँगी तो आपके साथ शेयर करूँगी। और ये पास्ता है, बीच में मेरी छोटी बेटी मांगती है कभी भी, तो मैं उसे ये बना कर दे देती हूँ। ये भी हंड्रेड परसेंट दरम वीट पास्ता है और उसमें सूजी भी है। और ये इमली है, मैंने चटनी के लिए मंगाई है, इसको अभी तक मैंने यूज़ नहीं किया है, जब बनाऊंगी इसकी चटनी तो आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी। winters में वेजिटेबल्स और फ्रूट्स के इतने सारे ऑप्शंस होते हैं कि जब मैं मंगाने बैठती हूँ तो मुझे समझ में नहीं आता कि क्या नहीं मंगाऊँ। तो ये मैंने एप्पल्स मंगाए थे, ये ज़्यादा अच्छे नहीं आए हैं इस बार, वैसे काफ़ी बार अच्छे भी आते हैं और हर बार कुछ ना कुछ हो ही जाता है कि एक चीज़ थोड़ी ऊपर नीचे हो जाती है। लेकिन ओवरऑल मैं बिग बास्केट से मंगाने में सेटिस्फाइड रहती हूँ कि बहुत साफ़ सुथरा सामान आता है और आधे घंटे के अंदर डिलीवर कर देते हैं अगर हाफ़ आवर वाला चूज़ करें तो। मशरूम, मटर और ये नींबू हैं, सारी चीज़ें ऑलमोस्ट देखिए फ़्रेश लग रही हैं और क्लीन भी हैं। और ये अदरक आजकल के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि अदरक की चाय भी बन रही है काफ़ी। और ये कड़ी पत्ता मैंने मंगा लिया है, ये भी फ्रेश है, इसे मैंने धो के ड्राई होने रख दिया था। और ये बंद गोभी मंगाई है क्योंकि बड़ी बेटी नूडल्स मांग रही है काफ़ी दिन से, तो उसको नूडल्स बनाऊंगी, आगे मैं उसकी भी रेसिपी शेयर करूँगी। और ये फूल गोभी मंगाई है, इसकी सब्ज़ी मुझे बहुत पसंद है और आजकल इसका मौसम है तो अच्छी फ्रेश भी आ रही है। तो मैंने इतनी सारी सब्ज़ियाँ इसलिए मंगाई हैं क्योंकि मैंने अपने आप को चैलेंज किया है कि मैं एक वीक पूरा सब्ज़ियाँ बनाऊंगी डिफरेंट डिफरेंट और उसकी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। मैंने काफ़ी रेसिपीज़ शॉर्ट्स में भी शेयर की हुई हैं। और ये देखिए बीन्स भी मंगाई हैं और मैंने एक किलो मटर भी ले ली थी और उसे मैं छील के फ्रीज़ भी करूँगी और बड़ी बेटी तली हुई भी खाती है तो मैं उसे फ्राई करके भी दूँगी। और भिंडी मैंने मंगाई है काफ़ी दिन बाद, आगे मैंने उसकी भी रेसिपी शेयर की हुई है। और इस बार टमाटर थोड़े हरे से हैं, ज़्यादा अच्छे नहीं लगे इस बार के। और लहसुन मंगाया है, ये धनिया है और ये हरा प्याज भी है। तो इस वक्त मुझे बहुत एक्साइटमेंट हो रहा था और मुझे लग रहा था कि मैं क्या क्या बना डालूँ बस सब्जियों से। तो सबसे पहले तो मैंने Vegetable stock बनाया है, आगे मैं अभी दिखाऊंगी आपको, क्योंकि बच्चे वैसे तो सारी सब्ज़ियाँ नहीं खाते हैं और स्पेशली मेरी छोटी बेटी बहुत कम खाती है सब्ज़ियाँ। तो मैंने सोचा था ये स्टॉक बना कर रख लूँगी और उसे डिफरेंट चीज़ों में यूज़ कर लूँगी जो वो खाती है। तो जैसे पास्ता है, नूडल्स हैं, मैं एक बार वैसे बॉईल कर लेती हूँ उन्हें, उसका पानी फेंक कर फिर थोड़े सा स्टॉक डालकर उसे थोड़ा और बॉईल कर लेती हूँ, थोड़े मसाले डाल देती हूँ कि वो उस पास्ता में भी सब्ज़ियाँ नहीं खाना पसंद करती, बिल्कुल प्लेन पास्ता खाती है। और जब स्टॉक होता है तो मैं थोड़ा सा आटा गूंदने में भी यही यूज़ कर लेती हूँ। और ये बनाकर आप आराम से एयर टाइट कंटेनर में फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। तो मैंने मशरूम की स्टेम्स ले ली थी, आलू के छिलके ले लिए थे और बीन्स भी थोड़ी सी डाल ली थी, गाजर डाली थी, प्याज डाली थी थोड़ी सी, अदरक, लहसुन, हरा प्याज भी डाला था। बेसिकली जो भी वेजिटेबल्स हों आपके पास वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो पहले मैंने ऑयल में ये तेज़पत्ता डाला था और लहसुन डालकर थोड़ा सा फ्राई किया था, बस हल्का सा। और इसी टाइम पर लौंग और ब्लैक पेपर भी डाल सकते हैं, मैं इस वक्त भूल गई थी तो मैंने बाद में डाला था। और बाकी खड़े मसाले भी आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। और स्पेशली दालचीनी भी काफ़ी अच्छी रहती है winters के लिए। तो बस लहसुन को थोड़ा सा फ्राई करने के बाद मैंने सारी सब्जियां ऐड कर दी थी और अब इसमें मैं डेढ़ लीटर पानी डालूँगी। इसमें मैंने नमक नहीं डाला है क्योंकि और चीज़ों में मुझे यूज़ करना था, उससे फिर नमक की क्वांटिटी ज़्यादा हो सकती थी। सेफ़ साइड पर रहने के लिए मैंने इसमें नमक नहीं ऐड किया है, जो इस चीज़ में डालूँगी फिर उसी में ऐड करूँगी। तो बस ये डेढ़ लीटर पानी डालकर मैंने इसे पकने के लिए छोड़ दिया था तकरीबन थर्टी मिनट्स को। वैसे और ज़्यादा भी पका सकते हैं, forty five to fifty minutes भी पका सकते हैं इसे, तब और ज़्यादा अच्छे से बनेगा। तो ये आधा घंटा हो गया था इसे पकते पकते, तो फिर मैंने इसे बंद कर दिया है और इसे छान लूँगी अब मैं अपने बोल में। वैसे इसे ग्लास बॉटल्स में रखना सही होता है क्योंकि वो फिर आराम से आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। मुझे ज़्यादा स्टोर नहीं करना था तो मैंने अपने बोल में ही निकाल लिया है और इसे मैं जल्दी यूज़ कर लूँगी, दो तीन दिन में ख़त्म कर दिया था मैंने ये। और ये देखिए इसका ये वेस्ट बचा हुआ है, इसे मैं फेंक दूँगी।
और ये रात में मैंने आलू गोभी की सब्ज़ी बनाई थी, इसमें मैंने स्टॉक ही यूज़ किया था पानी की जगह। इसकी मैंने रेसिपी शूट नहीं की क्योंकि बहुत ही सिंपल बनाई थी, कुछ ज़्यादा ख़ास मसाले अलग से यूज़ नहीं किए थे, बस सिंपल ज़ीरा, मेथी दाना डालकर बाकी जो होते हैं मसाले, पाउडर, स्पाइसेस वही यूज़ किए थे। क्योंकि फूल गोभी के वैसे ही टेस्ट इतना अच्छा होता है तो मुझे ऐसी सिंपल ही सब्ज़ी अच्छी लगती है उसकी। और ये lunch की क्लिप है उस दिन की, मैंने जब Vegetable stock बना लिया था तो फिर मेरी बड़ी बेटी ने फरमाइश की थी कि मुझे नूडल्स खानी है तो मैं उसकी ये तैयारी कर रही हूँ। तो ये सब सब्ज़ियाँ मैंने चॉप कर ली थी और ये वीडियो रिकॉर्डिंग मेरी बड़ी बेटी कर रही है। उसे आजकल वीडियोस बनाने का बड़ा शौक़ हो रहा है और ये सब स्टाइल दिखाती रहती कभी आगे से बनाती है, कभी पीछे से, कभी साइड से। और ये मैंने नूडल्स बॉईल कर ली थी तो इसमें ऑयल लगा कर रखा है। इसे ऑयल लगा कर ऐसे हाथ से टॉस कर लें तो फिर ये चिपकती नहीं है। और नूडल्स को बॉईल करने का तरीका ये है कि उबलते हुए पानी में आप नूडल्स डालें और बस एक मिनट को गैस को ऑन रखें और फिर बंद कर दें और नूडल्स को ढककर वैसे ही रख दें पानी में तीन चार मिनट को और फिर इसे ड्रेन कर लें तो परफेक्टली कुक नूडल्स होती हैं, वो फिर ओवर कुक नहीं होती। वरना अगर एक मिनट से ज़्यादा आप बॉईल करेंगे तो वो ओवर कुक हो जाती हैं। और ये मैंने बहुत दिनों बाद अपना हार्ड anodised वाली kadhai निकाली है। इसके साथ क्या आपने मेरे फ्राइंग पैन देखा होगा और तवा जिस पर मैं रोटी बनाती हूँ वो ऐसे ही सेम है क्वालिटी का है। ये काफ़ी साल से चल रहे हैं और ये नॉन स्टिक की तरह हार्मफुल भी नहीं होता है, लेकिन कम्प्लीटली नॉन स्टिक भी नहीं होता, आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। वैसे इसमें उतना ज़्यादा चिपकता भी नहीं है, बस थोड़ा बहुत चिपकता है तो इसलिए मैं कम यूज़ कर रही थी इसे। और मैं नॉन स्टिक के चक्कर में पड़ गई थी बीच में, मैंने नॉन स्टिक फ्राइंग पैन भी ख़रीदा, kadhai भी ख़रीदी, लेकिन दोनों ही मेरे कुछ ना कुछ ख़राब हो गए हैं, मैं कभी आपको दिखाऊंगी। तो मेरा नॉन स्टिक से बिल्कुल दिल हट गया है और वो इतने महंगे महंगे थे, सब अब दोनों बेकार पड़े हुए हैं। तो ये वैसे kadhai की तरह डीप नहीं है, इसलिए मुझे इसे पूरा हिलाना पड़ रहा है तेल को हर तरफ लगाने के लिए। तो बस ऑयल में लहसुन डाल के थोड़ा सा फ्राई किया है और मैं ये प्याज डाल रही हूँ। इसमें सारी सब्ज़ी क्रंची रहनी चाहिए तो मैं प्याज को बस थोड़ी देर ही पकाऊंगी क्योंकि ये सॉफ्ट नहीं होनी चाहिए वरना फिर अच्छी नहीं लगती। और बस मैं ये अब देख रही हूँ कि बड़ी बेटी ने क्या क्या कमाल दिखाए हैं, उसने वीडियो कैसे कैसे शूट किया है। तो फिर मैंने ये सारी सब्ज़ियाँ ऐड कर दी थी। ये बस हल्का सा सौटे करेंगे और इसमें मैं डालूँगी black pepper, white pepper, soya sauce, vinegar, salt और बहुत थोड़ी सी शेज़वान सॉस डालूँगी। फिर बस ये सब डालकर हल्का सा सौटे करना है, वेजिटेबल्स क्रंची रहें ताकि।
और बस ये नूडल्स डाल देनी है। मैंने थोड़ी नूडल्स बचा ली थी क्योंकि छोटी वाली बेटी वेजिटेबल्स के साथ खाना पसंद नहीं करती तो उसे मैं अलग से थोड़ा Vegetable stock में पका कर दूँगी। तो ये अब मैं बाकी नूडल्स में Vegetable stock डाल रही हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा मैगी का मसाला मैजिक ऐड कर देती हूँ और थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करती हूँ, बस ऐसे ही फिर उसे अच्छा लगता है। इस बार स्टॉक में मैं बॉईल कर रही हूँ तो थोड़ा मुझे तसल्ली हो रही है कि चलो उसे कुछ वेजिटेबल्स के न्यूट्रिएंट्स भी मिल रहे हैं। और ये थोड़ा सा स्टॉक मैंने इन नूडल्स में भी डाला है। वैसे तो मैं सूपी नूडल्स बनाने का सोच रही थी, लेकिन फिर मुझे लगा पता नहीं बड़ी बेटी को पसंद आए ना आए तो इसलिए फिर उसने भी कहा कि मुझे बस ऐसे ही चाहिए। तो ऐसे फिर इतना ये पता भी नहीं चल रहा था स्टॉक और ये चिपकने से भी बच गई नूडल्स इसमें और काफ़ी अच्छी टेस्टी बनी थी। तो नूडल्स कम्प्लीटली अनहेल्दी नहीं होती, अगर होल व्हीट वाली हों और फिर आप उसमें खूब सारी वेजिटेबल्स डाल दें तो इस बहाने बच्चे वेजिटेबल्स भी खा लेते हैं। और ये नेक्स्ट मैंने एक दिन डिनर में एग भुर्जी बनाई थी। इसमें मैंने इतनी सारी चीज़ें डाली हैं, मशरूम भी डाला है, शिमला मिर्च, हरा प्याज, वाइट प्याज, धनिया और टमाटर। आप चाहें तो इसे कम्प्लीटली Veg recipe भी कर सकते हैं, अंडे की जगह पनीर यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें ऑयल में सबसे पहले गार्लिक जाएगा। आप चाहें तो एग भुर्जी में गार्लिक स्किप भी कर सकते हैं और इसके साथ अदरक भी डाल सकते हैं। और अगर चॉप्ड गार्लिक नहीं यूज़ करना हो तो जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो लहसुन की जब कच्चे की स्मेल निकल जाएगी तो इसमें प्याज ऐड करना है। इसे मैं थोड़ा अच्छे से फ्राई करूँगी। जब ये लाइट ब्राउन हो जाएगी तब फिर मैंने हरा प्याज डाला है इसमें। वैसे मैं हरा प्याज इसमें नहीं डालती हूँ, लेकिन मेरे पास रखा हुआ था इसलिए मैंने यूज़ करने के लिए डाला है। तो इससे अच्छा कलर भी आ गया है और टेस्ट में भी कोई ये बुरा नहीं लग रहा था अच्छा ही लग रहा था। तो ऐसे मैं डिफरेंट डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स करती रहती हूँ। कुछ ऐसा नहीं है मेरा फ़िक्स कि ये वाली सब्ज़ी ऐसे ही एक ही तरह से बनानी है, बस लिमिटेड चीज़ें डालनी है। एक चीज़ को डिफरेंट टाइप से बना सकते हैं ताकि आपको डिफरेंट टेस्ट का पता चले और ये पता चले कि कौन सी चीज़ किसमें ज़्यादा अच्छी लगती है। और ये फ्रोज़न पराठे हैं, ये मैं मंगा कर रखती हूँ पैकेट्स फ्रीज़र में। रेडीमेड होते हैं ऐसे, बस आपको थोड़ा सेकना होता है और फिर खा सकते हैं। ये मैं ऐसी इमरजेंसी केसेस के लिए रखती हूँ कि कभी दिल नहीं कर रहा हो आटा गूंदने का या कमी पड़ जाए तो मैं फिर ये वाले पराठे यूज़ कर लेती हूँ। अभी जैसे मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था कुछ भी बनाने का, बस ये एग भुर्जी मैं ऐसी बनाने लगी और इसमें इतना टाइम लगा कि मैं फिर थक गई थी और आटा भी गूंदा हुआ नहीं था मेरे पास। तो इसलिए मैंने सोचा कि इसके साथ ये पराठे अच्छे भी लगेंगे, टेस्टी लगेंगे और मेरा काम भी आसान हो जाएगा। तो प्याज को फ्राई करने के बाद मैंने टमाटर ऐड कर दिए थे और उसे थोड़ा सा फ्राई किया, फिर नमक डाल दिया है और अब टमाटर को अच्छा सॉफ्ट होने तक पकाऊंगी। फिर इसमें मसाले ऐड कर दिए हैं, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। तो ये मसालों को अच्छे से भूनना है जब तक तेल अलग ना हो जाए। और साथ के साथ मैं पराठे भी फ्राई कर रही हूँ और बहुत आराम से फ्राई हो जा रहे हैं। मैं बस थोड़ा सा घी लगा कर फ्राई करूँगी। ये लच्छा पराठा है, इनका प्लेन पराठा भी आता है। तो इसे बिना घी लगाए भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन आज मैं इसे घी लगा कर ही फ्राई करूँगी। देखिए एक साइड से थोड़ा कम सिका हुआ लग रहा है, लेकिन वैसे ही कच्चा नहीं है। थोड़ा सा फ्राई करने से ये अच्छे से हो जाएगा। और ये देखिए ऑयल सेपरेट हो गया था। मसाले को अच्छा सा भून दें तो फिर एक में से स्मेल भी नहीं आती है। तो इसमें मसाला जब भुन गया था तब मैंने शिमला मिर्च ऐड की है, इसे थोड़ा सा फ्राई करूँगी और फिर मशरूम ऐड करूँगी। साथ में मैं पराठा भी दिखाती जा रही हूँ आपको कि कितना अच्छा सा टेक्सचर हो जाएगा उसका। और खाने में बिल्कुल भी नहीं लगता है कि ये रेडीमेड वाला है, ऐसे ही लगता है कि घर में ही बनाया है। ये होल व्हीट वाला है, वैसे इनका मैदा वाला भी आता है। ये वैसे थोड़ा कॉस्टली तो होता है, लेकिन कभी-कभी के लिए ठीक है। आप बाहर से ऑर्डर करें तो इससे तो महंगा ही पड़ेगा। तो मशरूम जब अच्छे से पक गया था तब मैंने फिर अंडे ऐड किए इसमें। और मशरूम को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। मैंने छोटे-छोटे ही चॉप किया था तो काफ़ी जल्दी हो गया था। और ये एक दिन मैंने मूली के पत्तों की सब्ज़ी बनाई थी। इसमें मैंने मूली नहीं डाली है, बस खाली पत्ते ही डाले हैं। और ये सिंपल सी बनाई थी, बस ज़ीरा मेथी दाना डाला और प्याज डाली और लाल मिर्च पाउडर, नमक और धनिया डाला था। ये बहुत ही मज़ेदार बनी थी। मुझे वैसे उम्मीद नहीं थी कि इतनी अच्छी बनेगी, इसलिए मैंने रेसिपी शूट नहीं की, लेकिन ये हस्बैंड को बहुत पसंद आई। और ये साथ में मैं रोटी बना रही हूँ, ये lunch का टाइम था। वैसे इसमें मूली भी डाली जाती है छोटी छोटी चॉप कर कर, लेकिन मूली को गलाने में टाइम लगता है, इसलिए मैंने खाली पत्तों की बना दी क्योंकि मुझे जल्दी थी। और कोई भी पत्ते वाली सब्ज़ी बनाने के टाइम ये ध्यान रखना चाहिए कि नमक थोड़ा ही डालना चाहिए, वरना पत्ते शुरू में तो बहुत ज़्यादा लगते हैं, लेकिन पकने के बाद थोड़े से हो जाते हैं तो अक्सर नमक तेज़ हो जाता है। लेकिन आज परफेक्ट डाला था मैंने, कम ही रखा था तो इसलिए ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। और ये देखिए, ये आलू मशरूम मटर की सब्ज़ी बनाई थी मैंने। इसकी भी रेसिपी मैंने शूट नहीं की, लेकिन ये भी बहुत मज़ेदार थी, सिंपल थी लेकिन मज़ेदार बनी थी। मैंने इसका शॉर्ट्स डाला है।
और वो काफ़ी सबने लाइक भी किया। अगर आप रेसिपी देखना चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। और ये मैं भिंडी बना रही हूँ, इसे मैं अच्छे से पहले फ्राई कर रही हूँ तेल में। इसे फ्राई करने से इसके स्टिकीनेस ख़त्म हो जाती है और फिर बनाने में भी आसान रहता है। मसाले डालकर फिर ये ज़्यादा चिपकती नहीं है अगर फ्राइड होती है पहले से। और काफ़ी लोग पूछते हैं कि स्टेनलेस स्टील में खाना चिपकता नहीं है तो मैं कहूँगी कि हाँ थोड़ा बहुत चिपकता है, लेकिन अगर आप ध्यान रखेंगे तो नहीं चिपकेगा। और आप ये नोटिस करिएगा कि मैंने ज़्यादातर ऑलमोस्ट सारी ही सब्ज़ियाँ स्टेनलेस स्टील कढ़ाई में बनाई हैं। इसका बस ये तरीका होता है नॉन स्टिक बनाने का इसको कि आप कहीं जब कढ़ाई हीट हो जाए तो उसमें थोड़ी सी पानी की छींटें डाल दें और फिर उसे कपड़े से पोंछ दें तो वो नॉन स्टिक की तरह हो जाती है। तो अभी देखिए मैंने वो भिंडी निकाल ली थी और फिर थोड़ा सा तेल ऐड करके इसमें ज़ीरा ऐड किया है, मेथी दाना ऐड किया है और प्याज को मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और अब मैं इसमें सारे पाउडर्ड मसाले ऐड कर दूँगी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, ज़ीरा पाउडर और आमचूर पाउडर ऐड करने से भी काफ़ी अच्छा सा टेस्ट आता है भिंडी में। अभी मेरे पास था नहीं तो इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। और मसालों को अच्छे से भूनने के लिए इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है ताकि अच्छे से पक जाए। तो मसाले जब अच्छे से फ्राई हो गए थे तब मैंने भिंडी ऐड कर दी है फ्राइड। अब इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि ये ऑलरेडी फ्राई हो चुकी है। ऐसे बहुत ही मज़ेदार सी भिंडी बनकर तैयार हुई थी। आप ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी। और मैं अब जल्द ही आऊँगी अपना नेक्स्ट वीडियो लेकर। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। Thank you for watching, bye.